हर्याना के पूरु ग्रैम मंत्री अनिल विज ने लोग सभा में नेता प्रतिपक्ष राहूल गांदी को एक बड़ा चैलेंज करते हुए कहा की कानूनों में बदलाव कर सीम का चुनाव अमरिकन स्टाइल में हो सकता है तो मेरे मुकाबले में लड़े तब अपनी लोग प्रियकता का पता उन्हें चल जाएगा राहूल गांदी ने उत्तर प्रदेश के मुक्हे मंद्री को भी पत्र लिखा है कि हात्रस में सस्संग के दुरान हुए हाधसे में पीडिदों का मुआवजा बढ़ाए इस पर भी उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी वे पूर मुक्हे मंद्री दुशयंद चोटाला सो दिनों में भाजपा की पोल खोलने के ब्यान पर भी उन्होंने दुशयंद को आड़े हातो लिया राहूल गांदी ने एहमदाबाद में कहा कि भाजपा को आयोध्या की हीतरें आने वाले चुनावों में गुजरात में भी हराएंगे इस पर गरसते हुए हर्याना के बन गए हैं और बहुत लोगप्री हो गए हैं उन्होंने अगर अपनी लोगप्रीदा चेक करने हैं तो कानूनों में बदलाव कर अमरिकन स्टाल में मुख मंतरी का हो सकता है चुनाव हो जाए तो मेरे मुकाबले चुनाव लड़कर देख लिया अपनी लोगप्रीदा का पता चल जाएगा वही राउल गांदी ने हात्रस में ससंग के दुरान मची भगदर में हुई मुरित्कों के परविजनों को ज्यादा मुआवजा देने के लिए उत्तर प्रदेश के मुखे मंद्री योगी अधित्यनाथ को चित्ति लिखी है इस पर विजने कहा कि जो हात्र राहुल गांदी जी पहले से अधिक वोटे लेके फेल हुए हैं फेल तो हुए हैं लेकिन पहले से थोड़ी ज़्यादा आ गई इसलिए उनको गलत फहमी हो गई कि वो देश के नेता बन गए हैं और वो बहुत पॉपुलर हैं उन्होंने अपनी लोग प्रता चेक करनी हैं तो मेरे मुकाबले में हम बाला कंट से चुनाओ लड़के देखले हैं कनूनों में बदलाओ करके पर देश का चुनाओ मुख्या मंत्री का अमरिकन स्टाइल पर हो सकता है तो मेरे मुकाबले में चुनाओ लड़के देखले राहुल गांदी को अपनी लोग प्रता का पता जांच कमेटी भी बना दिया है और जो रिपोर्ट आएगी कारवई भी की जाएगी। जहां तक मुआबजय की बात है तो वो तो जो स्टेट ने ऐसे किसी का तैकर रखा है तो सारों का एक ही होता है। मुदी ने स्टार्ट अप शुरू किया है। आतम निर्वर भारत शुरू किया है। जितना मुदी ने पुछान दिया है छोटे-छोटे कारवबारों को। उतरह तो आज से पहले कोई सरकार सोची ने सकी। किसी सरकार ने कभी बात ही ने किया से महमी की बात करने के लिए सिर परंट इस्ट्रालाजी सरकार के साथ ही थी जो खोलेंगे वो अपनी पोली खोलेंगे किसी और के नहीं खोलेंगे वो और खोलें बताएं अच्छी बात है